पहले चरण के मतदान खत्म होते ही BJP की नींद उड़ चुकी है और ये नींद उड़ाई है एक वायरल ऑडियो ने, जिसने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में BJP के पूरे हाल को बयां किया। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में BJP बुरी तरीके से हारने वाली है। एक वायरल ऑडियो में इस बात का दावा किया गया है और ये कहा गया है कि यहाँ तो BJP का खाता भी नहीं खुलेगा। जी हाँ, पहले चरण के मतदान होते ही एक ऑडियो वायरल हुआ है जिसमें BJP का सफाया होने के दावे किए जा रहे हैं। पश्चिमी यूपी की वो अंठावन विधानसभा सीटें जहां 10 फरवरी को पहले चरण की वोटिंग हुई, वहां पर चुनाव में ड्यूटी देने वाले कुछ लोगों की बातचीत का एक ऑडियो वायरल हुआ है जो सोशल मीडिया के जरिए सामने आया। इस ऑडियो में पश्चिमी यूपी की अंठावन सीटों पर हुई वोटिंग की गणित पर बातचीत की जा रही है। इस ऑडियो में भाजपा का खाता ना खुलने और BJP के तमाम नेता जो खुद को मठाधीश लगाते हैं उनकी जमानत जब्त होने की बात कही गई। साथ ही इस ऑडियो में छाती ठोक कर बातचीत में बताया गया है कि आंकड़ों के सही होने का दावा किया जा रहा है और तो और जानकारी देने वाले खुद की कसम तक खाते सुनाई दे रहे हैं। ऑडियो में सांसद संजीव बलियान द्वारा खड़े किए गए प्रत्याशी को हार के मुंह में खड़ा बताया जा रहा है। साथ ही राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह के भी हार के दावे किए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि जयंत और अखिलेश के गठबंधन ने इस बार BJP वालों के सभी के छक्के छुड़ा दिए। पुलिस वालों की बातचीत की ये रिकॉर्डिंग अब काफी ज्यादा वायरल हो रही है। सुनिए इस पूरे ऑडियो को।
हेलो।
और और भाई साहब।
राम राम क्या हाल है भाई?
भाई साहब सो के जग रहा हूँ और राइफल उठाए हुए जा रहा हूँ असला।
हम्म।
चुनाव में ड्यूटी करना और संभल जाना हूँ।
अच्छा सम्मल लगी है।
हाँ दूसरे चरण में संभल लगी। पहला चरण तो भाई साहब बहुत जोरदार रहे हो।
पहले अरे नहीं।
अपनी कसम झूठ ना बोल लो मथुरा में तो खाता ना खुल लो BJP को अलीगढ़ मथुरा में।
अरे।
अपनी कसम और और वहां में अलीगढ़ में खाली एक सीट मिल सकता है बस BJP है।
अच्छा।
बाकी सब अपनी एक बसपा मिल सकता है बाकी सब अपनी है।
अरे।
हाँ और मथुरा में तो टोटल अपनी है।
तो समझ आ गया भाई।
हम्म, लेकर आएगी तो एक बसपा की भले लेकर जानी टोटल अपनी
अच्छा।
मथुरा में।
तो ये कौन असर रहा वहां सर हिंदू मुस्लिम चल नहीं पाया इस बार।
हिंदू मुस्लिम नहीं चल पाया जाट मुसलमान गुजर ये तीनों मिल गए इधर।
हम्म। हम्म बिल्कुल सही कह रहे हो। और जो सपा का बेस वोट होगा वो तो मिल ही गया होगा।
हाँ। और जो बाकी जो इस लहर में वो भी दे गए जैसे जो नहीं होते जो है खटीक खटीक जो होते ना।
हाँ हाँ और बैकवर्ड में जाते हैं उतनी वैसी वो दे गई होंगी।
हाँ वो दे गए।
हम्म समझ गया मैं।
कुछ कुछ ठाकुर वाकुर भी दे गए एंटी वाले।
अच्छा अच्छा अच्छा।
कुछ ब्राह्मण भी दे गए दस परसेंट।
हम्म समझ गया।
जो लहर देख के चलते हैं।
हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो तो हो जाता।
हाँ बिल्कुल जो BJP का सपा है पचपन सीटों का अनुमान है मेरे सामने।
अच्छा।
अट्ठावन में से पचपन सीटें लगभग।
गजब यार।
हम्म, इनकी तिरपन आई थी लेकिन मुझे लग रहा है पचपन सीटों का अनुमान है।
वेरी गुड
देखो अब ऊपर वाला क्या करता है। वैसे चालीस तो बिल्कुल पक्की है चालीस तो कोई रोकने वाला नहीं है अट्ठावन में से।
अच्छा अच्छा।
हाँ अट्ठावन में से चालीस तो कोई रोकने वाला नहीं है।
हम्म बिल्कुल सही कह रहे हो।
वैसे मेरा और बाकी ऊपर जो है उन पर बहुत कर रहा वो है कंपटीशन इसमें बसपा भी बढ़ रही है।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ बसपा से भी टक्कर है कई जगह।
हम्म समझ गया।
हाँ।
बहरहाल BJP का नुकसान ही है हर जगह।
BJP का नुकसान तो इसे इससे जो अगला चुनाव हो रहा है ना जो दूसरे चरण का इसमें तो खाता भी नहीं खुलेगा कई जिलों में।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। BJP का?
हाँ
अरे।
अपनी कसम
वेरी गुड अच्छा संभल कब ड्यूटी है तुम्हारी?
संभल में चौदह तारीख की है दूसरा चरण है।
चलो बताना फिर मुझे वहाँ की लोकेशन कैसे क्या रहता है।
देखो संभल मुरादाबाद सहारनपुर रामपुर अमरोहा इसमें से मुरादाबाद में एक आध सीट भले आ जाए BJP की एक आध सहारनपुर में भले आ जाए बाकी खाता नहीं खुलेगा किसी भी ज़िले में।
हम्म। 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 अरे।
सही बता रहा हूँ। बिल्कुल पक्की रिपोर्ट समझना भाई साहब बिल्कुल पक्की रिपोर्ट समझना मेरी।
बड़ी खराब स्थिति होगी BJP की। अच्छा।
हाँ जाट जा जा के प्रचार कर रहे हैं।
अच्छा।
अपनी कसम कैराना पे सीट पे जो बवाल चल रहा है ना कैराना पे उस पे तो इतनी भयंकर बड़ी जीत होगी अब के रिकॉर्ड टूट जाएगा।
हाँ हाँ। अच्छा।
हाँ और संगीत सोम हार रहा है मेरठ से अतुल प्रधान जीत रहा है।
अच्छा।
हाँ और बाल्यान हार रहा है जो सांसद है ना बाल्यान उसने अपना कैंडिडेट जो उतारा वो हार रहा है मुजफ्फरनगर से।
हाँ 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 हाँ। हम्म।
बड़े बड़े कैंडिडेट और देखो उससे क्या नाम है गाजियाबाद से लोनी से मदन भैया जीत रहा है और नंद किशोर गुजर वो हार रहा है।
अच्छा। अच्छा।
और देखो उससे क्या कहते हैं यहाँ से ये इसका राजनाथ सिंह का लड़का नहीं है राजनाथ सिंह का वो हार रहा है।
हम्म हम्म। अरे।
और वो जीत रहा है लड़का दूसरा जो गठबंधन वाला जो है।
समझ गया मैं। तो ये कहो कि आरएलडी मतलब जो है खूब अच्छे से वो दे गई।
हाँ। ऐसा गुजर जाट और मुसलमान
हम्म। अच्छा लोग लोग कह रहे थे कि वो ये मुसलमान और हिंदू चल जाएगा चल नहीं पाया हिंदू मुसलमान।
कुछ नहीं भाई ऐसा हिंदू मुसलमान सब धरा रह गया।
हम्म। लोग कह रहे थे लोग कह रहे थे जैसे मोमडन को टिकट मिलेगी तो जाट वोट नहीं करेगा ऐसा हुआ नहीं।
ऐसा इस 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 पर विरोध हुआ था।
हम्म हम्म।
इस पे विरोध हुआ था तो जयंत चौधरी ने वो जयंत चौधरी ने और राकेश टिकैत वो वहीं को ही साथ दिया।
संभाल लिया संभाल लिया इन लोगों ने।
हाँ वो हुआ था।
बिल्कुल सही कह रहे हो। हम्म।
वो हुआ था उसमें जो है विरोध जो है अब देखो रामवीर उपाध्याय तक हार रहा है सादाबाद से अब के चुनाव।
हम्म। अच्छा।
हाँ बिल्कुल जमाना जब थोड़े रामवीर उपाध्याय भी हार रहा है चुनाव।
हम्म।
वहाँ भी लोक दल गठबंधन ही जाएगा।
समझ गया।
वैसे यहाँ का चुनाव अभी हाथरस का तो तीसरे चरण में तुम्हारा मैंने पूरी एटा इटावा ये सब कानपुर देहात वेहात सब कानपुर तक जो है ये तीसरे चरण में।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
अभी दूसरे चरण में और बढ़त मिलेगी अभी साइकिल को।
अच्छा अच्छा।
बहुत भयंकर।
नहीं तो फिर उधर उधर तो पूर्वांचल में फिर तो है ही समाजवादी का ही सब है रेला पेला उधर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं।
ये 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 तुम्हें गड़बड़ मिलेगी मैं बता रहा हूँ फिरोजाबाद में एटा में।
हाँ नहीं हाँ नहीं होगी तो वो ज्यादा नहीं है एक आध सीट पे होगा नुकसान तो होगा बस।
एक आध सीट पे नहीं फिरोजाबाद तो मुझे टोटल सीट मालूम पड़ रही है।
हम्म। ना ना ऐसा नहीं होगा।
मैं सही बता रहा हूँ तुम भाई साहब।
या तुम्हें लग रहा है ऐसा नहीं होगा।
मैं तुम्हें बिल्कुल
अच्छा कब जा अब जब अब जाओगे कब?
आज निकल जाएँगे यहाँ से।
अच्छा आज जाओगे तो वहाँ है कब?
वहाँ चौदह का है।
अच्छा चौदह का है।
हम्म, चौदह का है। मतलब पश्चिम तो ये समझ लो सपा कर दी BJP पश्चिम ने तो।
मैं समझ गया। पश्चिम में बस जाट गुजर यही पेलम पेल लगे। अच्छा यही बे यही ठोस वोट था पश्चिम में BJP के पास।
हाँ।
यही नाराज कर दिए उनने जाट और गुजर।
हाँ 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 हाँ।
यही ठोस वोट था BJP के पास।
जाट गुजर का ठोस वोट था जाट गुजर और पिछली बार तो ये जाटव भी दे गए थे ना।
हम्म। हाँ बिल्कुल और क्या पिछली बार तो जाट उन्होंने भी दिया था सही कह रहे BJP में ही। बिल्कुल सही बात।
हाँ पिछली बार तो जाटव फाटव सब दे गए थे टोटल दे गई थी बराबर और उसमें
हम्म। हाँ छोटी मोटी आता उतनी सारे ही दे गए थे।
बाकी दो चार परसेंट मुसलमान भी दे गए थे।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल सही है।
बाद में तुम्हें जो लहर देख के दे जाते हैं वो। बाकी अब के वोट नहीं है।
चलो भाई अभी ठीक है ठीक है भाई एक मिनट में अभी करता हूँ कॉल।
तो सुना आपने, अधिकारियों की इस बातचीत ने BJP की नींद उड़ा डाली है, क्योंकि इसमें BJP के हर एक प्रत्याशी के और हर एक सीट पर हार की बात कही जा रही है। ऑडियो में बातचीत करते ये लोग बता रहे हैं कि संगीत सोम इस बार सोम सोम करते ही नजर आने वाले हैं, उनका कुछ भी होने नहीं जा रहा और उनके साथ साथ कईयों की जमानत भी जब्त होने वाली है। कुल मिलाकर के माने तो इस बार पश्चिमी उत्तर प्रदेश में BJP का सूपड़ा साफ होने वाला है। इस बार BJP वहां बुरी तरीके से हार का मुंह देखने वाली है। सिर्फ सहारनपुर व शामली में भाजपा को एक एक सीटें मिल सकती है, बाकी कहीं भी उसका खाता भी नहीं खुलेगा। इसके साथ ही कल 14 फरवरी को होने वाली चुनाव के दूसरे चरण की वोटिंग में मुस्लिम बहुल इलाकों में भी BJP की हालत और भी ज्यादा खराब होने की बात कही गई है। वहां भी BJP के खिलाफ में जनादेश होने की बात बताई गई है। इस ऑडियो के वायरल होते ही BJP में पूरी तरीके से खलबली मच गई है। भाजपाइयों की नींद उड़ गई है। जो BJP के तमाम नेता खुद को बहुत बड़े शेर बता रहे थे, उन सब की परेशानी बढ़ गई है। और अगर ये ऑडियो सच साबित हुआ तो यूपी से BJP का सफाया इस बार तय है। Bureau report, the VPN TV.